टेलीफोन पर बातचीत का सफर शुरू हुआ था लगभग 148 साल पहले एलेक्जंडर ग्राहम बेल दुनिया के सामने टेलीफोन लेकर आये थे बेल के टेलीफोन से लेकर इस मुबाइल फोन तक कैसा रहा कम्मुनिकेशन डिवाइसेस का सफर देखे ये रिपोर्ट साथ मार्च 1876 ये वो दिन और तारीख थी जब स्कॉटिश साइंटिस्ट एलेक्जंडर ग्राहम बेल को दुनिया की तस्वीर बदल देने वाले आविशकार का पेटेंट बिला था आविशकार था टेलिफॉन का जिसके उपयोग से दुनिया के किसी भी कोने में बैठ कर हम कहीं भी अपनी आवाज पहुचा पाने में सक्षम हुए और ये था ग्राहम बेल का पहला टेलिफॉन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि ग्रहम बेल ने ना केवल टेलिफोन बलकि कम्यूनिकेशन टेकनलोजी के खुशेत्र में कई और भी उप्योगी आविश्कार किये हैं Optical Fiber System, Photophone, बेल, Decibel Unit, Metal Detector जैसे आविश्कार भी उन्होंने ही किया था बेल की टेलिफोन कमपनी का पहला विज्यापन 1877 में बोस्टन के समाचार पत्रों में प्रकाशित हुआ गरेलू उप्योग के लिए टेलिफोन के चार्जेस 20 डॉलर सालाना जबकि व्याबसाइक उप्योग के लिए 40 डॉलर सालाना रखे गए और 1877 में ही पहली बार लोगों के लिए मार्केट में कमर्शियल टेलिफोन मिलने शुरू हुए बहराल दीरे दीरे ये आविश्कार अमेरिका में फैलने लगा और 1880 तक अमेरिका में करीब 50,000 टेलिफोन लग चुके थी इसके बाद वक्त बदला, 19-वी सदी आई और टेलिफोन के सुरूप भी बदलते गए 19-वी सदी के अंत में मुबाइल फोन आए और 1993 में तो एक नया और अनोखा गैजेट दुनिया के सामने आया आई बी एम साइमन नाम का ये फोन दुनिया का पहला स्मार्ट फोन माना जाता है इसकी क्विमत 800 डॉलर थी इस गैजेट में मुबाइल फोन, पेजर, फेक्स मशीन और परसनल डिजिटल असिस्टेंट सभी शामिल दे ये एक एडवांस डिवाइस था जिसने मुबाइल फोन की परिभाशा ही बदल दी इतना ही नहीं टच स्क्रीन मुबाइल की शुरुवाद भी इसी स्मार्ट फोन से मानी जाती है साथ मार्ज 1906, ये दिन भारत के एक मित्र देश फिल्लेंड से बहत खास जुडाव रखता है इस दिन फिल्लेंड में महिलां को वोटिंग करने का अधिकार मिला था यदि आपकी नहीं हो रही कोई सुनवाई और आपके पास है कोई खबर तो हमारे वाटसेप नमबर 700-00-24141 पर भेजिए और बनिये हमारे सूत